आज का हमारा topic time and tense part fifth, simple past tense, जिसे हम पास्ट इनडेफिनिट tense के नाम से भी जानते हैं। आइए बच्चों इस tense को समझने की कोशिश करते हैं। इस tense का प्रयोग हम तब करते हैं जब कि भूतकाल में कोई कार्य समाप्त हो चुका हो, राइट। ऐसे कार्य का वर्णन करते हैं जो बीते हुए समय में समाप्त हो चुका हो। हम इसमें भूतकाल की बात करते हैं और हिंदी में था, थे, थी या ये, ई आदि शब्द वाक्य में आते हैं। सिंपल पास्ट tense में कार्य का पूर्ण होना साथ ही साथ समय का पूर्ण होना भी बताया जाता है, यानी कार्य भी समाप्त हो गया है और समय भी बीत चुका है। अब एग्जाम्पल देखते हैं। She went to Jaipur yesterday, यानी वह कल जयपुर गई। उसके जयपुर जाने का काम भी समाप्त हो गया और वह समय भी बीत गया है। Next, she learned a poem yesterday, उसने कल एक पोएम याद की। यस्टरडे यानी पास्ट tense, यानी समय भी चला गया और काम भी समाप्त हो गया है। आगे देखिए आइडेंटिफिकेशन के वर्ड्स, यानी कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जिन्हें आप देखेंगे तो सिंपल पास्ट tense लगा पाएंगे। इन शब्दों को ध्यान से देखिए, यही सारे शब्द सिंपल प्रेजेंट tense में भी हमने लिखे थे। Always, never, seldom, often, sometimes, daily, every day, every week, every month, once a week, twice a week. याद आया? अब हमें यह समझना है कि एग्जाम में हम कैसे पता करें कि इस सेंटेंस में सिंपल प्रेजेंट लगेगा या सिंपल पास्ट। बहुत ही सिंपल तरीका है कि यदि सेंटेंस में उन आइडेंटिफिकेशन वर्ड्स के साथ में पास्ट को बताने वाला शब्द भी दिया गया हो तो हम सिंपल पास्ट tense का यूज करेंगे, राइट। पास्ट को बताने वाले शब्द वॉज, वर, हैड, वर्ब की second form, last, ago, previous, yesterday, youth and childhood. आपको ये वर्ड्स भी याद कर लेने हैं। आगे चलते हैं कि वर्ब एंड हेल्पिंग वर्ब। ये tense बहुत इजी है क्योंकि इसमें दोनों ही ग्रुप में, चाहे सिंगुलर नाउन हो he, she, it, plural noun you, they, I, we, सभी के साथ में क्या लग रहा है, वर्ब की सेकंड फॉर्म लगती है। एग्जाम्पल देखिए, he write a poem yesterday. मुझे पास्ट को बताने वाला शब्द मिल गया, मैंने वर्ब की सेकंड फॉर्म लगाई एंड सिंपल पास्ट।
They meet him in the market the day before yesterday. Again the day before yesterday, past को बताने वाला शब्द मिला है, मुझे क्या लगाना है? Simple past. Verb की सेकेंड फॉर्म मेट। आगे देखते हैं, इस tense में भूतकाल की किसी आदत को बताया जाता है। अब आदत को बताने के लिए आपको सेंटेंस को बहुत ध्यान से पढ़ना होगा। देखिए, Gandhi ji always speak truth. आप सबको पता है कि गांधी जी जो हैं अब नहीं हैं, राइट? तो ये पास्ट का हो गया। यहाँ पर एक वर्ड और मुझे मिला ऑलवेज, तो सिंपल प्रेजेंट या सिंपल पास्ट, पर गांधी जी तो अभी है नहीं, तो किस में जाएगा? सिंपल पास्ट में। तो वर्ब की कौन सी फॉर्म लगेगी? Second, spoke. He never write a letter in his youth. Again मुझे मिला नेवर। नेवर से मुझे दो आइडिया लगाना है, सिंपल प्रेजेंट और सिंपल पास्ट। मैं सेंटेंस को और ध्यान से देखती हूँ, मुझे मिलता है यूथ। ये किसको बताता है? पास्ट को। तो सेंटेंस किस में चला गया? सिंपल पास्ट में। तो वो आपकी सेकेंड फॉर्म। राइट का क्या हो जाएगा? Wrote. Next sentence, when Manita was in Delhi she rarely meet him in the party. अब हमें वर्ब दी है मीट। सेंटेंस बड़ा है, हमने यहाँ देखा कि was, इसका मतलब था, समय कौन सा हो गया? पास्ट। अब रेयरली, अगेन आपको ये वर्ड मिल गया आइडेंटिफिकेशन वाला, जहां आपको सिंपल प्रेजेंट और सिंपल पास्ट के बारे में सोचना है। क्योंकि इस सेंटेंस में was है तो हम सिंपल पास्ट tense का ही प्रयोग करेंगे। तो क्या हो जाएगा बच्चों? मेट। Very easy. आगे चलते हैं। He used to wear white shoes in his childhood. मुझे वर्ड मिल गया चाइल्डहुड, जो किसको डिनोट करता है? पास्ट को। Second form used. अब इन दोनों सेंटेंसेस को आपको बहुत ध्यान से समझना है। देखिए, Ramesh never go to bed before midnight. यदि यह वाक्य ऐसे ही एग्जाम में आता है तो यहाँ आपको सिंपल प्रेजेंट tense लगाना है। क्यों? क्योंकि इस वाक्य में नेवर तो मुझे मिल रहा है, जहां मुझे सोचना है कि मुझे सिंपल प्रेजेंट लगाना है या फिर सिंपल पास्ट।
मुझे दूसरा रूल भी पता है कि जब तक पास्ट को बताने वाला कोई शब्द वाक्य में ना हो तो मैं पास्ट tense के बारे में नहीं सोचूंगी। तो कोई और शब्द है? नहीं। तो कौन सा tense हो गया? Simple present. आप यहाँ कंपेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस देखो, Ashok often come by car. इस सेंटेंस में मुझे ऑफन तो मिल रहा है, मुझे फिर सोचना है कि सिंपल प्रेजेंट लगाना है या सिंपल पास्ट। पर पास्ट को बताने वाला कोई शब्द इसमें नहीं है, तो एग्जाम में यदि ये सेंटेंस आता है तो मैं क्या लगाऊंगी? Simple present tense comes. यहां आपको क्लियर हो गया होगा कि कहां सिंपल प्रेजेंट लगेगा और कहां सिंपल पास्ट। अब आगे चलते हैं। देखिए एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी, इसमें सिर्फ एक वर्ड याद रखना है, सिंस। जब कभी वाक्य में सिंस के साथ कोई एग्जैक्ट टाइम ना दिया हो तो हम सिंपल पास्ट tense लगा सकते हैं। देखिए, it is an hour since the train leave. Second form क्या हो जाएगी? Left. He is making mischief since he enter the room. क्या हो जाएगा? एंटर्ड। नेक्स्ट देखो, हिस्टोरिकल फैक्ट्स। जब भी ऐतिहासिक सत्य की बात होगी तो सिंपल पास्ट tense ही लगेगा। देखो, in 1963 ISRO launch its first ever rocket from a church in Thumba. ये पास्ट की बात है, क्या हो जाएगा? Second form, launched. Second, Akbar fight with Maharana Pratap at Haldighati. Past की बात है, फाउट। थर्ड देखो, India invent the number system, snake and ladder game and chess. ये भी पुरानी बात है, ऐतिहासिक सत्य है, तो क्या हो जाएगा? Invented. Now next, improbable condition, यानी असंभव बात। समय निकल चुका है या वो बात ही असंभव है। देखो कैसे, if you worked hard, यदि तुमने मेहनत की होती, you would pass, तुम पास हो गए होते, यानी अब कुछ नहीं हो सकता है। तो if condition होगी, एक तरफ वर्ब की सेकंड फॉर्म लगेगी, दूसरी तरफ वुड, राइट। नेक्स्ट देखो, if I were a bird I would fly. बेटा ये भी सिंपल पास्ट है, बी फॉर्म है।
दूसरी तरफ would. Very easy to learn. Now next, ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा है कि इसके अंदर कोई काम पास्ट में एक सीरीज में होता है, जैसे first, second, third and fourth. और भी हो सकता है, जैसे कि हिंदी में समझिए, वह आया, उसने बैग रखा, उसने शूज उतारे, उसने लंच लिया और फिर वह सो गया। यानी यह सारे काम एक सीरीज में हुए हैं, तो सिंपल पास्ट tense का ही यूज होगा। देखो, he came, took his lunch and went to bed. हर जगह वर्ब की second form simple past tense. He taught, walked to principal's office and left the job. Again simple past. बच्चों, मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको सिंपल पास्ट tense बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा और अब आप इसे खूब ध्यान से पढ़ेंगे, खूब प्रैक्टिस करेंगे। हम अगले सेशन में पास्ट कॉन्टिन्यूस tense पर डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए गुड बाय, thank you.